जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16 फरवरी और 17 फरवरी 2021 के तुला राशिफल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, किस तरह के योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में हम यहाँ बात करेंगे। शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, करियर हो, पारिवारिक जीवन हो, प्रेम जीवन हो, हर क्षेत्र के बारे में हम यहाँ बात करने वाले हैं। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। तो चलिए सबसे पहले अब हम इन दो दिनों की तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 16 फरवरी का जो दिन है ये शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है जो कि सुबह तक रहेगी। उसके बाद षष्ठी तिथि लग जाएगी। ये मंगलवार का दिन है। रेवती नक्षत्र रहेगा इस दिन। सुबह तक शुभ नाम का योग है और उसके बाद शुक्ल नाम का योग है। चंद्रमा की स्थिति की बात करें तो चंद्रमा इस दिन पूरा दिन मीन राशि में रहेंगे रात्रि तक और सूर्य कुंभ राशि में है, घनिष्ठ नक्षत्र में। इस एक दिन में बहुत से ऐसे योग बन रहे हैं जो सबसे अधिक शुभ फल देने वाले योग माने जाते हैं। जैसे सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है जो सबसे उत्तम माना जाता है। अमृत सिद्धि योग बन रहा है, पूरा दिन ये बनेगा अगले दिन सुबह छः बजकर अट्ठावन मिनट तक। और रवि योग भी बन रहा है, यानी तीन महायोगों के साथ ये दिन बीतने वाला है। इसके बाद आती है 17 फरवरी की बात, तो ये बुधवार का दिन है और शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि भी है। अश्विनी नक्षत्र रहेगा, शुक्ल नाम का योग बनेगा, साथ में रवि योग भी बनेगा पूरा दिन। बुधवार का ये दिन है। इस दिन चंद्रमा की जो स्थिति है वो मेष राशि में है। चंद्रमा राशि बदलकर मेष राशि में आ चुके हैं, जहां मंगल मौजूद हैं और यहाँ चंद्र और मंगल की युति होने वाली है। तो इस जब भी ये युति होती है तब धन लक्ष्मी योग, महालक्ष्मी योग का निर्माण होता है। अब सूर्य कुंभ राशि में बैठे हैं। अभिजीत मुहूर्त इस दिन का कोई नहीं है, लेकिन इन दो दिनों में जो योग बने हैं उनका जो प्रभाव है वो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। अब तुला राशि वाले लोगों के लिए इन दो दिनों में जो चंद्रमा की स्थिति है वो छठे भाव में और सातवें भाव में है। ये दो भाव आपके सक्रिय रहेंगे। 16 फरवरी के दिन चंद्रमा की स्थिति छठे भाव में होगी, लेकिन साथ में तीन महायोगों का निर्माण भी है। तीन योग भी बन रहे हैं, अमृत सिद्धि, सर्वार्थ सिद्धि और रवि योग, तो इनका प्रभाव भी आपको होने वाला है।
इनके प्रभाव से 16 फरवरी के दिन प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ, प्रॉपर्टी से संबंधित कोई भी आपका काम रुका हुआ था और आप उसमें प्रयास करते हैं तो वो आपका पूरा हो सकता है। तो इसीलिए ये ऐसा दिन होगा जब आप उस तरफ ध्यान ज़रूर दें, क्योंकि सफलता मिलने की पूरी पूरी संभावनाएं इस दिन बनी हुई हैं। अगर आप ज़मीन किसी प्रॉपर्टी डीलिंग से के क्षेत्र से जुड़े हैं, ठेकेदारी से जुड़े हैं, तो उन लोगों के लिए ये दिन विशेष तौर पर लाभदायक रहने वाला है। तो इस दिन आपको ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए, ज़्यादा प्रयास आपको करने चाहिए आगे बढ़ने के, उनमें आपको सफलता मिलेगी। तीनों योगों का प्रभाव आपके ऊपर बड़ा पॉजिटिव रहेगा। इस दौरान ससुराल पक्ष के साथ आपके संबंध और अधिक मजबूत होंगे और कुछ उपहारों का आदान प्रदान भी होगा जो आपके माहौल को खुशनुमा बना देगा। आप अपने व्यक्तिगत कार्यों के प्रति ध्यान ज़रूर दें। जो आपसे जुड़े हुए कार्य हैं उनकी तरफ आपको ध्यान देने की ज़रूरत होगी इस दिन। विद्यार्थियों की बात की जाए अगर स्टूडेंट्स की, तो स्टूडेंट्स को अपनी सफलता प्राप्त करने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी होगी। अगर आप कोई प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे और उसमें आप सफलता चाहते हैं तो आपको ज़्यादा मेहनत करनी है, ज़्यादा प्रयास करने होंगे, तब जाकर आपको सफलता प्राप्त होगी। इसलिए मनोबल को बनाए रखना है और प्रयास जारी रखना है। व्यापारियों की बात करें तो व्यापारिक, व्यापारी लोग जो हैं वो अगर किसी तरह का रिस्क लेना चाहते हैं तो रिस्क लेने से आपको बचना होगा, ख़ासतौर से पैसे से जुड़े हुए मामले। अगर कुछ इन्वेस्टमेंट आप करना चाहते हैं तो बड़ा इन्वेस्टमेंट आप ना करें, छोटे इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं, लेकिन बड़े को करने से आपको बचना है। इस दौरान जो काम आपका चल रहा है उस पर ज़्यादा ज़्यादा ध्यान आपको केंद्रित करना होगा। उसको बढ़ाने से अच्छा है आप पहले जिस काम से जुड़े हैं उस पर ज़्यादा ध्यान केंद्रित करें। अब पारिवारिक जीवन की बात की जाए तो इस दौरान आप अपनी भावनाओं को ज़्यादा भावुक ज़्यादा रहेंगे। अपनी भावनाओं को आपको अपने साथी से, अपने परिवार वालों से ज़रूर बताना चाहिए। जब तक आप उनको शेयर नहीं करेंगे, जब तक आप बताएंगे नहीं, तब तक उनको पता भी नहीं चलेगा। तो आपको ये अपनी भावनाओं को ज़रूर बताना चाहिए। रोमांटिक मामले अच्छे रहेंगे, आपको अपने दिल की बात ज़रूर सुननी चाहिए। जीवन साथी के साथ अच्छा समय बीतेगा, परिवार के साथ अच्छी बॉन्डिंग भी आपकी रहेगी। अब 17 फरवरी की बात करें तो 17 फरवरी के दिन चंद्र और मंगल की युति होगी, जो कि महालक्ष्मी योग बनाती है, धन लक्ष्मी योग बनाती है। तो कहीं ना कहीं इस योग का भी प्रभाव आपके लिए होगा, धन से जुड़े मामलों के लिए, और साथ में अध्यात्म की तरफ भी आपकी रुचि रहेगी।
धर्म कर्म में ज़्यादा रुचि बढ़ेगी। परिवार वालों के साथ किसी धार्मिक स्थल पर भी आप जा सकते हैं दर्शन करने के लिए। यात्रा का योग भी बना हुआ है। यात्रा छोटी भी हो सकती है, एक दिन के लिए भी रह सकती है। दोस्तों के साथ भी कहीं जाने का मौका मिल सकता है। और अगर इस राशि के स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स के लिए ये दिन करियर से रिलेटेड बहुत अच्छा है। नए लक्ष्यों को पाने का दिन है। नए लक्ष्यों को निर्धारित करने के लिए बहुत अच्छा दिन है। पढ़ाई में मन भी लगेगा और अपने काम पर ज़्यादा आप फोकस भी कर पाएंगे। कुछ लोगों की किसी पुराने दोस्त से मुलाकात हो सकती है, जिसे आपका मन प्रसन्न होगा। पुराने दोस्त से मिलकर मन गदगद हो जाएगा। साथ में अगर आपके पारिवारिक जीवन की इस दिन बात करें तो परिवार का माहौल बेहद अच्छा है, प्रेम संबंध भी अच्छा है, दाम्पत्य जीवन भी आपके लिए अच्छा रहेगा इस दौरान। और यहाँ जो धनलक्ष्मी योग बना था सप्तम भाव में 17 फरवरी के दिन, इससे आपके कार्यक्षेत्र में जो आपका सम्मान था वो बढ़ेगा, खोया सम्मान था वापस मिलेगा। बिजनेस करने वाले लोगों के लिए भी इस दौरान अपने निजी संपर्कों से बेहद अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी। कामकाज के सिलसिले में यात्रा भी करनी पड़ सकती है। समाज में आपकी छवि सुधरेगी। तो ये लक्ष्य महालक्ष्मी योग आपके लिए बहुत अच्छा समय लेकर आया है। इस समय में आप प्रयास करेंगे तो ये आपको बेहद अच्छे लाभ भी दिला सकता है और आपके मान सम्मान को भी बढ़ा सकता है। इसीलिए ये समय काफ़ी अनुकूल आपके लिए बना हुआ है। इस दौरान अपनी सेहत का आपको ज़रूर ध्यान रखना होगा। बदलता मौसम सेहत के लिए नुकसानदेह हो सकता है, इसलिए सेहत का ध्यान रखें, खाने पीने का ध्यान रखें, जिससे आपका स्वास्थ्य ठीक रह सके। अब उपाय की बात की जाए तो अभी गुप्त नवरात्रि चल रहे हैं और इस गुप्त नवरात्रि में इन दो दिनों में आपको माँ दुर्गा को इत्र ज़रूर चढ़ाना चाहिए, जो आपके लिए स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा रहेगा और आपके कामकाज के सिलसिले में भी अच्छे रिजल्ट्स देने वाला रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर।